Hello friends, welcome in online agriculture e platform Dehradun. Student, आज के अपने इस सेशन में डिस्कस करने वाले हैं कि climacteric और non-climacteric fruit में क्या डिफरेंस होता है। वैसे तो एक जनरल डिफरेंस तो आप लोग पहले से ही जानते हैं कि ऐसे फ्रूट जिनको आप फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी पर हार्वेस्ट करके आर्टिफिशियली राइप कर सकते हैं उनको आप climacteric बोलते हैं, और जिन्हें आप आर्टिफिशियली राइप नहीं कर सकते उन्हें आप non-climacteric बोलते हैं। ये तो बहुत जनरल डिफरेंस है। जनरली क्या होता है कि जो climacteric फ्रूट है उन्हें आप आर्टिफिशियल राइप करते हैं। आ, वैसे तो ये ट्री पे भी, पेड़ पे भी पक सकते हैं, लेकिन आप इन्हें आर्टिफिशियल भी राइप कर सकते हैं। वहीं पे non-climacteric होता है जिसे आप आर्टिफिशियली राइप नहीं कर सकते हैं। इसके पीछे क्या कारण है वो हमें डिस्कस करना है, ठीक है। वैसे तो राइपनिंग अपने एक अलग सेशन में डिस्कस करेंगे। वैसे आपको पता हो तो जो, आ, राइपनिंग वर्ड है वो रिपी एंग्लो सैक्सन वर्ड से लिया गया है। एंग्लो सैक्सन के आपने कुछ और भी agriculture में वर्ड देखे होंगे, आ, जैसे एक आप टिलेज वर्ड है वो भी एंग्लो सैक्सन का ही पढ़ते हैं। वीड जो वर्ड है वो भी क्या है, एंग्लो सैक्सन लैंग्वेज का ही पढ़ते हैं कि ये एंग्लो सैक्सन लैंग्वेज से आए हुए हैं। वैसे ही राइपनिंग जो वर्ड है वो रिपी वर्ड से आया हुआ है, और रिपी वर्ड जो है वो क्या है, एंग्लो सैक्सन का है। लेकिन राइपनिंग एक अपने अलग सेशन में डिस्कस करेंगे। यहाँ पे अपने को डिस्कस करना है कि climacteric और non-climacteric जो फ्रूट होते हैं उसमें डिफरेंस क्या होता है। वैसे थोड़ा सा मैं आपको राइपनिंग के बारे में बता देता हूं। आ, देखो राइपनिंग क्या है, फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी के बाद के जो फ्रूट की डेवलपमेंट स्टेज है उसको आप क्या बोलते हैं, राइपनिंग बोलते हैं। जिसके अंदर जनरली आप देखते हैं कि कुछ ऐसे इवेंट्स होते हैं, आ, जैसे मैं बात करूं कि कुछ फिजियोलॉजिकल बायोकेमिकल चेंजेस की एक सीरीज होती है जिसके बावजूद क्या होता है, फ्रूट जो है वो एक समझ लो कि एडिबल क्वालिटी अटेंड करता है, उसी को आप राइपनिंग बोलते हैं। फिजियोलॉजिकल भी चेंज होते हैं और बायोलॉजिकली भी आप देखते हैं कि राइपनिंग के दौरान चेंज होते हैं, और ये जो चेंजेज के इवेंट्स है इनकी सीरीज को ही आप क्या बोलते हैं, राइपनिंग बोलते हैं। ये एक मैंने जस्ट मोटा मोटा आइडिया बताया है आपको राइपनिंग का। राइपनिंग अभी हमने डिस्कस नहीं किया है, हमारे इस सेशन में climacteric non-climacteric ही डिस्कस होना है। लेकिन आप राइपनिंग के बाद देखते हैं कि सेल वॉल होती है वो थिक हो जाती है, मोटी हो जाती है, और अगर मैं बात करूं तो एडिशन जो होता है वो भी बढ़ जाता है, और जो जनरली मेम्ब्रेन होती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होती है, आ, उसकी परमेबिलिटी भी क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है, और फ्रूट है वो अपना टेक्सचर खो देता है, यानी टेक्सचर है उसमें भी आप देखते हो कि वो लूज हो जाता है। उसके अलावा जो क्यूटिकल होती है वो क्या होती है, मोटी हो जाती है। तो कई तरह के राइपनिंग के दौरान आप चेंजेस देखते हैं। तो राइपनिंग नहीं डिस्कस करेंगे अभी, आप राइपनिंग और climacteric non-climacteric के बीच में कंफ्यूज हो जाएंगे। देखिए climacteric और non-climacteric में फंडामेंटली डिफरेंस क्या है पहले तो वो लेके चलते हैं अपने, फिर मैं आपको बताऊंगा इसका मीन्स क्या होता है।
देखिए स्टूडेंट, यहां पे जो हमने रेड लाइन दे रखी है ये क्लाइमेट्रिक फ्रूट के लिए दे रखी है, और जो ब्लू लाइन आपको ग्राफ में दे रखी है वो नॉन क्लाइमेट्रिक फ्रूट के लिए दे रखी है। आप सोचो कि ये जो स्टेज है ये फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी की है। पिछले सेशन के अंदर मैंने आपको बताया था कि फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी क्या होती है, ठीक है। अब दोबारा तो मैं उसको रिपीट नहीं करने वाला हूं। फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी जहां पर आ जाती है, समझ लो कि वहां पर फ्रूट अपनी जो ग्रोथ है वो कंप्लीट कर चुका होता है, ठीक है। Maximum size, shape, weight gain कर चुका होता है। इसके बाद जो प्रोसेस आती है वो राइपनिंग, और राइपनिंग में कभी भी ग्रोथ नहीं होती है, राइपनिंग में कभी भी ग्रोथ नहीं होती है, ये एक डिग्रेटिव प्रोसेस होती है, यानी यहां पर लॉस होता है, है ना। जो वेट है उतना वेट राइपनिंग के बाद नहीं बचेगा। मान लो कि यहां पे 200 ग्राम का फ्रूट है तो जाहिर सी बात है राइप होने के बाद वो 200 ग्राम का नहीं बचने वाला। कुछ ना कुछ यहां पर <coughs> आप देखेंगे कि वेट है वो लॉस हुआ है। इसलिए मैं बोल रहा हूं ये डिग्रेडेटिव एक प्रोसेस होती है, डिग्रेटिव प्रोसेस होती है, यानी इसमें कुछ ना कुछ लॉस होता है। लेकिन जाहिर सी बात है फ्रूट जो है वो एक फेज से दूसरी फेज में पहुंच जाता है, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, एक डेवलपमेंट स्टेज जरूर बोलेंगे। अब देखो, सबसे पहले हम क्लाइमेट्रिक फ्रूट की बात करते हैं। देखो, क्लाइमेट्रिक जो फ्रूट ट्री होता है उसके अंदर इथिलीन प्रोडक्शन रेट है वो नॉन क्लाइमेट्रिक के कंपैरिजन में ज्यादा होती है। एक चीज तो ये पहले ही आप नोट करके रखें, जो क्लाइमेट्रिक फ्रूट होता है इसके कंपेयर में अगर नॉन क्लाइमेट्रिक फ्रूट की अगर इथिलीन प्रोडक्शन रेट देखें तो नॉन क्लाइमेट्रिक की इथिलीन प्रोडक्शन रेट कम होती है और क्लाइमेट्रिक की इथिलीन प्रोडक्शन रेट क्या होती है, ज्यादा होती है, ठीक है। दूसरा जो इंपॉर्टेंट चीज होती है, क्लाइमेट्रिक फ्रूट को अगर आप हार्वेस्ट कर लेते हैं फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी पे, यानी कार्य की परिपक्वता पे, तो इसके बावजूद भी इस फ्रूट की जो इथाइलिन के लिए रेस्पॉन्स होता है वो क्या होता है, ज्यादा होता है। और वहीं पे नॉन क्लाइमेट्रिक को अगर आप देखोगे तो इसका जो इथाइलिन के लिए रेस्पॉन्स होता है ना वो बहुत कम होता है, न के बराबर होता है। इन दो चीजों से ही आप समझेंगे कि क्लाइमेट्रिक और नॉन क्लाइमेट्रिक में डिफरेंस क्या है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले अपने क्लाइमेट्रिक। देखिए स्टूडेंट, अगर हम बात करें क्लाइमेट्रिक की, जिस समय क्लाइमेट्रिक फ्रूट राइप होता है उस दौरान क्या होता है, इथिलीन प्रोडक्शन रेट है वो अचानक से इंक्रीज होती है, एसिलरेट होती है। और एक टाइम ऐसा आता है जिस समय क्या होता है कि ये पीक पे होती है और उसके बाद फिर से स्लो डाउन होने लग जाती है जब फ्रूट क्या हो जाता है, राइप हो जाता है। यानी यहां पर आपको ग्राफ में पीक देखने को मिलता है। पीक तो आप समझते हो ना, कोई भी ग्राफ होता है उसके अंदर ये जो ऊपर के पॉइंट बनते हैं इनको आप क्या बोलते हो, पीक बोलते हो। जहां पर आपको मैक्सिमम कोई भी रेट मिलती है उसको डिनोट करते हो तो उसको क्या बोलते हैं, पीक बोलते हैं।
वैसे ही मैं क्या बता रहा था कि जो क्लाइमेट्रिक फ्रूट होता है उसमें क्या होता है, इथिलीन प्रोडक्शन रेट है वो ज्यादा होती है पहले से ही, लेकिन जब ये राइप होता है तो ये बहुत तेजी से इंक्रीज होती है और इथिलीन प्रोडक्शन रेट बहुत ज्यादा हो जाती है। ये क्लाइमेट्रिक फ्रूट का समझ लो कि एक निशानी है, क्लाइमेट्रिक फ्रूट की एक पहचान होती है। अब हमारी बॉडी में मान लो कोई भी एक्टिविटी बढ़ती है तो हमारी भी रेस्पिरेशन क्या रेट क्या है, इंक्रीज होती है। तो फ्रूट में भी क्या है, जब इथिलीन प्रोडक्शन रेट इंक्रीज होगी तो जाहिर सी बात है रेस्पिरेशन रेट भी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो क्लाइमेट्रिक फ्रूट वो है जो जिस समय राइप होने पर इथिलीन प्रोडक्शन रेट उसकी बढ़ती है और इथिलीन प्रोडक्शन रेट बढ़ती है तो रेस्पिरेटरी रेट भी बढ़ती है। तो हम कहेंगे कि क्लाइमेट्रिक फ्रूट जिस समय राइप होता है उस समय इसमें इथिलीन प्रोडक्शन रेट और रेस्पिरेशन रेट है दोनों ही बढ़ती है और ये पीक बनाती है और इन पीक को क्लाइमेट्रिक पीक बोलते हैं। तो क्लाइमेट्रिक फ्रूट के अंदर क्लाइमेट्रिक पीक है वो देखने को मिलते हैं। अब दूसरी चीज देखो, जब आप इन्हें फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी पे हार्वेस्ट कर लेंगे उसके बाद आप इन्हें आर्टिफिशियल इथाइलिन देंगे या आर्टिफिशियल इथेफोन देंगे तो इनका इथिलीन के प्रति रेस्पॉन्स भी क्या होता है, ज्यादा होता है और ये इथिलीन को बहुत तेजी से एब्जॉर्ब कर लेते हैं, बहुत तेजी से एब्जॉर्ब कर लेते हैं तो ये क्या हो जाएंगे, राइप हो जाएंगे, क्योंकि इनकी रिस्पॉन्स रेट क्या है, ज्यादा है। और अगर ये इथिलीन को रेस्पॉन्स देंगे तो इथिलीन का काम ही क्या है, राइप करवाना है, तो ये क्या कर देंगे, फ्रूट को राइप करवा देंगे, फ्रूट को राइप करवा देंगे। इसलिए इनको आप फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी पर हार्वेस्ट करके मोस्टली मोस्ट ऑफ फ्रूट के अंदर आप क्या करते हैं, 500 टू 1000 ppm इथिलीन का ट्रीटमेंट देते हैं और जिसके लिए ये फ्रूट रेस्पॉन्ड भी खूब करते हैं और ये समझ लो 6 से 12 घंटे में फ्रूट है वो राइप हो जाता है। कुछ फ्रूट है वो इससे भी ज्यादा थोड़ा सा टाइम ले लेते हैं, लेकिन ऑन एन एवरेज में बात करूं तो 6 टू 12 आवर्स के अंदर ये फ्रूट क्या है, आर्टिफिशियली राइप हो जाएगा। और राइप होने के पीछे कारण क्या है, क्योंकि इनका खानदानी स्वभाव कैसा है, इथिलीन है वो ज्यादा प्रोड्यूस कर रहा है और इथिलीन के प्रति ज्यादा रेस्पॉन्स देना है, जो इनका व्यवहार तोड़ने के बाद भी बना रहता है, इसलिए क्या है ये आर्टिफिशियली राइप हो जाते हैं। अब मैं बात करूं नॉन क्लाइमेट्रिक फ्रूट की। देखो नॉन क्लाइमेट्रिक फ्रूट ट्री है उसके अंदर इथिलीन प्रोडक्शन पहले से ही कम होता है, इथिलीन के लिए इनका रेस्पॉन्स भी कम होता है, बट ये श्योर है कि फ्रूट पकेगा, चाहे क्लाइमेट्रिक है चाहे नॉन क्लाइमेट्रिक है, पकेगा हमेशा किससे, इथिलीन हार्मोन से ही पकने वाला है। बट फिर भी इनका इथिलीन प्रोडक्शन रेट भी कम होता है और इथिलीन के लिए रेस्पॉन्स भी क्या होता है, कम होता है। अगर हम बात करें नॉन क्लाइमेट्रिक फ्रूट की, तो जिस समय ये राइप होते हैं उस समय इनके अंदर जो इथिलीन प्रोडक्शन रेट होती है वो कांस्टेंट चलती है, यानी एक स्थिर सी चलती रहती है। जब इनमें इथिलीन प्रोडक्शन रेट नहीं बढ़ी तो जाहिर सी बात है रेस्पिरेशन पर भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा और रेस्पिरेशन भी क्या है, कांस्टेंट ही चलने लग जाएगा, यानी इसके बराबर ही चलने लग जाएगा।
और ये किसी भी प्रकार के पीक नहीं बनाते हैं। तो नॉन क्लाइमेट्रिक फ्रूट में कभी भी क्लाइमेट्रिक पीक नहीं देखने को मिलता है और जिस समय ये राइप होते हैं उस समय इनमें इथिलीन प्रोडक्शन रेट और रेस्पायरी रेट होती है वो कांस्टेंट चलती रहती है, यानी बराबर चलती रहती है। फिर देखो इनका स्वभाव ऐसा है कि ये इथिलीन के लिए कुछ ज्यादा रेस्पॉन्स करते नहीं है। तो अब आप इन्हें फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी पे हार्वेस्ट कर लोगे, फिर आप इन्हें आर्टिफिशियल इथिलीन देने की कोशिश करेंगे तो ये कोई रेस्पॉन्स नहीं दिखाएंगे, कोई रेस्पॉन्स नहीं दिखाएंगे तो हल्का फुल्का रेस्पॉन्स दिखाएंगे, तो ये हल्के फुल्के पकने लगेंगे, उससे पहले ही क्या है ये फ्रूट आपके खराब हो जाएंगे, क्योंकि ये बहुत लंबा टाइम लेना चाहेंगे उस इथिलीन के लिए या उस इथिलीन को एब्जॉर्ब करने में। तो बहुत लंबे टाइम तक ये फ्रूट जिंदा तो रह नहीं सकता है, फ्रूट है वो क्या हो जाएगा, खराब हो जाएगा और फ्रूट राइप ही नहीं हो पाएगा। इसलिए नॉन क्लाइमेट्रिक फ्रूट को आप हमेशा ही पेड़ पे जब वो पक जाता है उसके बाद ही हार्वेस्ट करेंगे। अगर उससे पहले आपने हार्वेस्ट किया तो ये आर्टिफिशियली राइप किसी भी स्थिति के अंदर नहीं होने वाले हैं, ठीक है। तो एक चीज ये भी ध्यान रखना है, क्लाइमेट्रिक फ्रूट का ही इथिलीन प्रोडक्शन रेट क्या होता है, ज्यादा होता है, और नॉन क्लाइमेट्रिक फ्रूट होता है इसका कम होता है। दूसरा, जो क्लाइमेट्रिक फ्रूट होते हैं अगर आप उन्हें फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी पे हार्वेस्ट कर लेते हैं तो ये इथिलीन के प्रति क्या है, जनरली रेस्पॉन्स भी क्या करते हैं, कम करते हैं, जो नॉन क्लाइमेट्रिक है। क्लाइमेट्रिक तो बहुत रेस्पॉन्स करेंगे। क्लाइमेट्रिक की अगर बात करें तो हार्वेस्ट करने के बाद, फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी पर हार्वेस्ट करने के बाद भी ये इथिलीन के लिए अच्छा रेस्पॉन्स देते हैं, इसलिए आप इन्हें आर्टिफिशियल राइप कर लेंगे। नॉन क्लाइमेट्रिक रेस्पॉन्स ही नहीं देता है तो आप आर्टिफिशियली राइप करेंगे कैसे? आप तो इथिलीन दे रहे हैं, ये अगले लेने के लिए तैयार नहीं है, तो ये राइप नहीं होने वाला भाई। नॉन क्लाइमेट्रिक को आप राइप स्टेज पे ही हार्वेस्ट करिए। और नॉन क्लाइमेट्रिक जो फ्रूट है ना, वो इसीलिए तो क्या होता है, राइप स्टेज पे ही हार्वेस्ट होता है, और इसीलिए इनकी स्टोरेज लाइफ क्या होती है, कम होती है। क्योंकि अगर किसी फ्रूट को आप राइप स्टेज पे स्टोर करते हो तो उसकी स्टोरेज लाइफ हमेशा ही क्या होगी, कम होगी। इसके पीछे कारण क्या होते हैं, जब राइपनिंग पढ़ेंगे तब डिस्कस करेंगे। और जो क्लाइमेट्रिक फ्रूट होता है उसे आप फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी पे हार्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आप स्टोर करना चाहते हैं तो कर लीजिए, अभी ये राइप नहीं हुआ है, लंबा स्टोर हो जाएगा। और जब आपको मार्केट में सेल आउट करना है उस समय क्या करें, आप राइप करवाएं। जिस समय आपको मार्केट में सेल आउट करना है, स्टोरेज से निकालें, राइप करवाएं और फिर सेल करें, क्योंकि राइपनिंग के बाद हमेशा ही स्टोरेज लाइफ क्या हो जाती है, कम हो जाती है। क्यों हो जाती है, जब राइपनिंग पढ़ेंगे तब डिस्कस करेंगे। तो क्लाइमेट्रिक फ्रूट को आप फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी पर हार्वेस्ट करके आर्टिफिशियल राइप कर सकते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि पेड़ पे नहीं पकेंगे, पेड़ पे भी बिल्कुल पकेंगे, लेकिन नॉन क्लाइमेट्रिक जो फ्रूट है वो सिर्फ पेड़ पे पकेंगे, आर्टिफिशियल नहीं पकने वाले हैं। अब देखो और भी डिफरेंसेस की अपने बात करें और डिफरेंसेस की बात करें तो इथिलीन प्रोडक्शन रेट की बात करें, नॉन क्लाइमेट्रिक फ्रूट है वो इथिलीन प्रोडक्शन कम करते हैं और जो क्लाइमेट्रिक फ्रूट ट्री है वो इथिलीन प्रोडक्शन क्या करते हैं, ज्यादा करते हैं। और सबसे ज्यादा जो इथिलीन प्रोडक्शन रेट होती है वो एप्पल की होती है, लेकिन बाद में बात करते हैं। सबसे पहले हम ये बात करें कि जो इथिलीन प्रोडक्शन रेट है उसके लिए यूनिट क्या काम में लेते हैं। देखो जी, इसके लिए यूनिट काम में लेते हो माइक्रोलीटर इथिलीन पर केजी फ्रूट पर आवर्स, यानी एक किलो फ्रूट एक घंटे में कितना इथिलीन प्रोडक्शन करते हैं उसको हम किसमें लेते हैं, माइक्रोलीटर के अंदर लेते हैं। और इस आधार पर हम फ्रूट को मोटा मोटा कितनी श्रेणी में रख लेते हैं, पांच श्रेणी के अंदर रख लेते हैं, यानी फाइव कैटेगरीज के अंदर अपने रख लेते हैं। Very high ethylene production rate, high ethylene production rate, medium ethylene production rate, low ethylene production rate और very low ethylene production rate. अब देखो, बहुत अधिक इथिलीन प्रोडक्शन रेट किसकी होगी, जो क्लाइमेट्रिक फ्रूट ट्री होगा उनकी होगी। और very low ethylene production rate किसकी होगी, जो नॉन क्लाइमेट्रिक होगा, सौ परसेंट उसी की होगी। एग्जाम्पल देख लेते हैं। Very high ethylene production rate जो होती है उसके अंदर जो फ्रूट है एक किलो, वो एक घंटे में सौ से ज्यादा माइक्रोलीटर इथिलीन प्रोड्यूस करते हैं। और इस कैटेगरी में आता है एप्पल, पैशन फ्रूट और स्पोटा आता है। एप्पल है इसकी सबसे ज्यादा, सभी फ्रूट में सबसे ज्यादा इथिलीन प्रोडक्शन रेट हमेशा एप्पल की होती है। ये पच्चीस से लेकर पच्चीस सौ माइक्रोलीटर इथिलीन पर केजी फ्रूट पर आवर्स के अंदर प्रोड्यूस करते हैं, जो अपने आप में बहुत है। दूसरे नंबर जो आता है वो पैशन फ्रूट का आता है। इसका आता है पैशन फ्रूट का। अलग अलग डेटा आपको मिलेंगे, कहीं पर आपको चार सौ छियासठ से पांच सौ तीस माइक्रोलीटर इथिलीन पर केजी पर आवर्स प्रोड्यूस मिलेगी, कहीं पे ये आपको चार सौ साठ से साढ़े पांच सौ के बीच में लिखा हुआ मिल जाता है, लेकिन लगभग रेंज वो की वही है। सबसे ज्यादा इथिलीन प्रोडक्शन करने वाला जो फ्रूट ट्री है वो कौन सा है, एप्पल है, उसके बाद पैशन फ्रूट है और उसके बाद कौन सा है, स्पोटा है। और ऑलमोस्ट ये मान लो कि इनको पकाने के लिए इथिलीन का ट्रीटमेंट देने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये इथिलीन खुद ही इतनी प्रोड्यूस कर देते हैं। बट अगर आप आर्टिफिशियली इथिलीन दोगे तो इनका कलर बहुत बढ़िया डेवलप हो जाएगा। स्पोटा में कलर का इश्यू होता ही नहीं है, इसलिए लोग ज्यादातर इसको बिना इथिलीन के सीधा रखकर ही क्या कर लेते हैं, राइप करवा लेते हैं। फिर हाई इथिलीन प्रोडक्शन रेट में आप देखोगे तो इसमें भी ऑलमोस्ट कौन से क्लाइमेट्रिक फ्रूट ट्री आएंगे। और हाई इथिलीन प्रोडक्शन रेट वाले कौन से होते हैं, जो पर घंटे में पर आवर्स के अंदर पर केजी फ्रूट द्वारा दस से सौ माइक्रोलीटर इथिलीन प्रोड्यूस करते हैं। इसके एग्जाम्पल आते हैं पपाया यानी पपीता, एवाकाडो जिसको आप टेस्टलेस फ्रूट भी बोलते हैं, और इसके अलावा प्लम।
जिसको आप आलू बुखारा भी बोलते हैं। मीडियम इथिलीन प्रोडक्शन रेट, इसमें भी आपके कौन से फ्रूट आएंगे? क्लाइमेट्रिक फ्रूट ही आते हैं, जो एक घंटे में एक किलो फ्रूट द्वारा एक से दस माइक्रोलीटर, माइक्रोलीटर इथिलीन प्रोड्यूस करते हैं। इसमें बनाना आता है, मैंगो आता है, गुआवा आता है, फिग आता है और टोमेटो आता है, ठीक है। अब हम बात करें लो इथिलीन प्रोडक्शन रेट वाले, इसमें आपके नॉन क्लाइमेट्रिक फ्रूट आ जाएंगे। ये लगभग एक घंटे में एक किलो फ्रूट द्वारा 0.1 से एक माइक्रोलीटर इथिलीन प्रोड्यूस करते हैं। इसमें पाइनएप्पल आता है और वाटरमेलन आता है। Very low ethylene production rate वाले में कौन आते हैं? वो फ्रूट आते हैं जो पर आवर्स में एक किलो फ्रूट द्वारा 0.1 माइक्रोलीटर से भी कम इथिलीन प्रोड्यूस करते हैं, जैसे ग्रेप्स और सिट्रस। ग्रेप, ग्रेप्स और सिट्रस नॉन क्लाइमेट्रिक है और सभी फ्रूट में से सबसे कम इथिलीन प्रोडक्शन रेट हमेशा किसकी होती है? ग्रेप्स और सिट्रस की ही देखने को मिलती है। सबसे कम इथिलीन प्रोडक्शन रेट होती है ग्रेप्स और सिट्रस की। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, इसको ढंग से याद रखना है। अब हम कुछ एग्जाम्पल की बात करें कि क्लाइमेट्रिक फ्रूट कौन-कौन से हैं और नॉन क्लाइमेट्रिक फ्रूट है वो कौन-कौन से हैं। देखिए स्टूडेंट, वेजिटेबल में अगर बात करें तो वेजिटेबल को तो आप एक ही लाइन से याद रख सकते हैं। वेजिटेबल में जो भी पढ़े जाते हैं उनमें, वेजिटेबल साइंस में जो भी आप क्रॉप्स पढ़ते हैं उनमें टोमेटो और मस्क मेलन, टमाटर और खरबूजा है वो ही क्लाइमेट्रिक है। बाकी कोई सी भी वेजिटेबल का नाम दे दें, सारी की सारी नॉन क्लाइमेट्रिक है, सारी की सारी क्या है, नॉन क्लाइमेट्रिक। लेकिन फ्रूट के एग्जाम्पल आपको याद रखने पड़ेंगे। चलो देख लेते हैं फटाफट एग्जाम्पल। एप्पल आता है, एप्रीकोट बोले तो खुमानी आता है, एवाकाडो, अनोना, अनोना में सीताफल, रामफल, लक्ष्मण फल, ये सब आ जाते हैं, हनुमान फल वगैरह। बनाना यानी केला, ब्रेड फ्रूट, ब्लूबेरी और चेरमोया, फियोजी, फिग यानी अंजीर, guava, jackfruit, kiwi fruit, mango, musk melon यानी खरबूजा, नेक्टेरियन, पपाया यानी पपीता, पैशन फ्रूट, पीच, पीच बोले तो आड़ू, उसके अलावा पियर, नाशपाती, परसिमोन, पलम, आलू बुखारा, रास्पबेरी, स्पोटा यानी चीकू, टोमेटो, ये सब किसमें आते हैं? क्लाइमेट्रिक में आते हैं। नॉन क्लाइमेट्रिक में वेजिटेबल के एग्जांपल पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, सारी वेजिटेबल नॉन क्लाइमेट्रिक है, सिर्फ टोमेटो और मस्क मेलन ही कौन सी कैटेगरी में आते हैं? क्लाइमेट्रिक फ्रूट की कैटेगरी में आते हैं। नॉन क्लाइमेट्रिक में चलोगे तो कौन कौन सा है? आंवला है, बील है, बेर है, केसवनट, काजू है, चेरी, सिट्रस सारे के सारे, चाहे नींबू है, चाहे संतरा है, बाल्टा, कोई सा भी है, कोकोआ है। वेजिटेबल में तो मैंने आपको एक तरफा कर ही दिया है तो पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। डेट पाम, ग्रेप्स, जामुन, करौंदा, लीची, लोकाट, सारे के सारे ड्राई फ्रूट नट है वो सब इसी में आते हैं। ओलाइव, पेपर, फालसा, पाइनएप्पल, पोमग्रेनेट यानी अनार, स्ट्रॉबेरी और वाटरमेलन, ये सब किसमें आते हैं? नॉन क्लाइमेट्रिक के अंदर आते हैं, ठीक है। सबसे मेन डिफरेंस आपको क्या याद रखना था जो नॉन क्लाइमेट्रिक है जब पकते हैं तो इसमें इथिलीन और रेस्पायरेशन रेट कांस्टेंट चलती है, क्लाइमेट्रिक पीक नहीं होते हैं और ये कम इथिलीन प्रोड्यूस करते हैं और इनका इथिलीन के प्रति रेस्पॉन्स भी बहुत कम होता है। क्लाइमेट्रिक है जिस समय राइप होते हैं इथिलीन प्रोडक्शन रेट बहुत तेज हो जाती है, जिससे रेस्पायरेशन रेट भी क्या है बढ़ जाती है, क्लाइमेट्रिक पीक देखने को मिलते हैं। और अगर आप हार्वेस्ट करने के बाद इथिलीन देते हैं तो इथिलीन के प्रति ये बहुत ज्यादा रेस्पॉन्स शो करते हैं, जिसकी वजह से इनको आप आर्टिफिशियली भी राइप करवा सकते हैं। तो ये स्टूडेंट क्लाइमेट्रिक और नॉन क्लाइमेट्रिक के बीच का मेजर डिफरेंस था। और अंत में एक बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, आरपीएससी यानी राजस्थान में एफएसओ फूड सेफ्टी ऑफिसर की जो वैकेंसी आई हुई है उसके हमारे ऑनलाइन बैच है वो स्टार्ट हो चुके हैं बेहतरीन तरीके से, बेहतरीन फैकल्टी द्वारा, जिसमें आपको मिलती है लाइव क्लासेस, जो लाइव मिलती है वही रहती है रिकॉर्डेड फॉर्म में, एक साल का सब्सक्रिप्शन होता है, सारे के सारे वहां पे पीडीएफ नोट्स मिलते हैं, बाकी बुक बाय पोस्ट आपके एड्रेस पे आती है और इसके अलावा मॉक टेस्ट भी मिलेंगे। और ये जो पैकेज है वो टेन थाउजेंड का है और आप इस कोर्स को online agriculture एप्लीकेशन से एक्सेस कर सकते हैं। और ज्यादा जानकारी के लिए दिए हुए नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही स्टूडेंट, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।